आज के वीडियो का टॉपिक है create Nifty task from new Google Forms responses. सिखाऊंगा कि कैसे आप Google Forms के थ्रू अपने निफ्टी के अंदर टास्क क्रिएट करवा सकते हैं बिना आपकी और मेरी इन्वॉल्वमेंट के, मींस ऑटोमेटिकली सॉफ्टवेयर के द्वारा ये प्रोसेस हम कराएंगे एक ऑटोमेशन सेट करके। ऑटोमेट करना होगा Google Forms को निफ्टी से। निफ्टी क्या है? प्रोजेक्ट मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर है। तो इन दोनों को जब हम ऑटोमेट कर देंगे तो जैसे ही हमारे Google Forms के द्वारा बने हुए फॉर्म को मैं या कोई और पर्सन या कोई भी फिल करेगा, न्यू एंट्री रिसीव्ड होगी, तो उसके अंदर जो भी डिटेल्स हम ऐड करेंगे उन डिटेल्स की हेल्प से ऑटोमेटिकली निफ्टी के अंदर एक टास्क क्रिएट हो जाएगा बिना आपकी और मेरी इन्वॉल्वमेंट के। कैसे इस ऑटोमेशन को सेट करना है, प्रोसेस जानने के लिए बने रहिए इस video में। सबसे पहले हम अपने ब्राउज़र में टाइप करेंगे P A double B L Y Pabbly dot com. सामने आ जाएगी ऑफिशियल वेबसाइट। क्लिक करेंगे साइन अप फ्री पे अपना अकाउंट फ्री में बनाने के लिए। मैं ऑलरेडी फ्री अकाउंट बना चुका हूँ, that's why मैं क्लिक करूँगा साइन इन पे। फर्स्ट ऑप्शन आएगा Pabbly Connect का, क्लिक करूँगा एक्सेस now पर। Then open हो जाएगा Pabbly Connect का डैशबोर्ड। क्रिएट वर्कफ्लो पे क्लिक करके अपने वर्कफ्लो को एक नाम दे दूंगा। मैं एक सिंपल सा नाम दे देता हूँ Google Forms to Nifty. Okay, ठीक है, मैंने नाम दिया Google Forms to Nifty. आप चाहें तो कुछ और नाम दे सकते हैं। एक बात बता देता हूँ, इस video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी मेरा बनाया ये सेम वर्कफ्लो यूज़ कर पाओगे अपने अकाउंट में, वो भी एकदम फ्री में। वर्कफ्लो को नाम दिया, मेरे सामने दो विंडोज़ आ गई, ट्रिगर और एक्शन की। दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं इंटीग्रेशन में। Trigger means when this happens, जब भी ऐसा हो। एक्शन मीन्स do this, ऐसा कर दो। टॉपिक क्या है मेरा, मैं चाहता हूं कि मेरे Google Forms के द्वारा बने गए फॉर्म को, जिसका नाम है न्यू टास्क, है ना, इस फॉर्म को जब भी कोई पर्सन फिल करे उसमें task name, task description, start date और ड्यू डेट जैसे ही ऐड करे तो ऑटोमेटिकली इन सारी डिटेल्स की हेल्प से मेरे निफ्टी के अंदर एक टास्क क्रिएट हो जाए। तो ऐसा ऑटोमेटिकली करवाने के लिए हमें हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन में चूज़ करना होगा सबसे पहले Google Forms को। सर्च किया, चूज़ कर लिया Google Forms को। Then trigger event पे हम चूज़ करेंगे न्यू रिस्पॉन्स रिसीव्ड को। Then webhook URL Pabbly Connect ने दिया है जिसको कॉपी करेंगे और नीचे दिए गए इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करते हुए इंटीग्रेट कर देंगे अपने Google Forms को Pabbly Connect से। इंटीग्रेट करने के लिए चलना होगा हमें हमारे Google Forms पे। ओके, तो ये मेरा गूगल फॉर्म है, जैसा कि आप देख रहे हैं मैं आपको बता चुका हूँ न्यू टास्क नाम का ये फॉर्म है जिसको मैं इंटीग्रेट करना चाहता हूँ, है ना। कुछ इस तरह से मैंने ये बनाया है, name, description, start date, due date मैंने इसमें फील्ड्स रखी हैं। आप अपने अकॉर्डिंग और जैसा फॉर्म क्रिएट करना चाहते हैं कर सकते हैं, फील्ड्स और ऐड करना चाहते हैं तो कर सकते हैं।
तो इंटीग्रेट करने के लिए मुझे क्लिक करना होगा रिस्पॉन्सेज पे। Then उसके बाद यहाँ पे ऑप्शन है लिंक टू शीट्स का। जैसे ही क्लिक करूँगा लिंक टू शीट्स पे तो यहाँ पे क्रिएट अ न्यू स्प्रेडशीट का ऑप्शन आएगा, जिसको सिलेक्ट करके मुझे क्रिएट पे क्लिक कर देना है। तो क्या होगा, Google Forms ऑटोमेटिकली एक गूगल शीट्स क्रिएट करेगा जिसमें वो सारे कॉलम्स होंगे जितनी भी फील्ड्स आपने यहाँ पे अपने फॉर्म्स के अंदर बनाई है उनसे रिलेटेड। जैसा कि आप देख रहे हैं, task name, description, start date, due date, time stamp, कब कितने बजे किसने फॉर्म फिल किया है, अपने अकॉर्डिंग Google Forms अपने तरफ से ये कॉलम बना देता है। ठीक है, चलिए तो मैं इनको थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ ताकि आपको देखने में आसानी हो, सेंट्रलाइज्ड कर देता हूँ, है ना, और साथ ही साथ कलर भी कर देता हूँ, सिंपल। ठीक है, अब बेटर दिख रहा है। ठीक है, डिस्क्रिप्शन का जो कॉलम है वो भी बड़ा कर देता हूँ, टास्क नेम का भी बड़ा कर देता हूँ। ठीक है, तो अब, अब क्या होगा, जब भी कोई इस फॉर्म को फिल करेगा तो ऑटोमेटिकली वो जो भी डिटेल्स फॉर्म में फिल करेगा वो यहाँ पे ऐड हो जाएंगी। कितने बजे फॉर्म उसने फिल किया वो यहाँ पे ऐड होगा, डिटेल्स यहाँ पे वन बाय वन ऐड हो जाएंगी। चलिए टेस्ट कर लेते हैं एक बार। तो मैं यहाँ से जो है शेयर करता हूँ, सेंड पे क्लिक करता हूँ और इसकी, इसकी जो लिंक है फॉर्म की उसको यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ और एक न्यू टैब में ओपन करके एज अ यूज़र फिल करता हूँ। मान लीजिए यहाँ पे मैं कोई पर्सन हूँ, है ना, डमी नेम नाम का कोई पर्सन हूँ और यहाँ पे मैं टास्क क्रिएट करवाना चाह रहा हूँ और यहाँ पे मैं डिटेल्स ऐड कर रहा हूँ टास्क से रिलेटेड। तो यहाँ पे मैं सिंपल सी डिटेल्स ऐड कर देता हूँ टेस्ट के लिए, डमी टास्क। ओके, तो मैंने यहाँ पे मैं चाहता हूँ टास्क को नाम दिया जाए डमी टास्क, एंड टास्क का डिस्क्रिप्शन होगा dummy description. Okay, dummy description, ठीक है, और नीचे आ जाऊंगा, यहाँ पे स्टार्ट डेट मैं सेलेक्ट कर लूँगा कैलेंडर के अंदर से। सो स्टार्ट डेट होगी twenty second of February. Okay, then due date होगी twenty eight of February. Okay, ठीक है, then submit कर देता हूँ मैं इस फॉर्म को। जैसे ही सबमिट किया, your response has been recorded. चल के चेक करते हैं Pabbly Connect ने इस फॉर्म सबमिशन से रिलेटेड डिटेल्स कैप्चर की कि नहीं। तो अभी कोई डिटेल्स Pabbly Connect कैप्चर नहीं करेगा, यहाँ पे शो रहा है वेटिंग फॉर वेबहुक रिस्पॉन्स, क्योंकि अभी हमने कनेक्शन बनाया नहीं है। तो अभी हम क्या करेंगे, कनेक्शन बनाएंगे। तो चलिए कनेक्शन बनाने के लिए पहले हम चेक कर लेते हैं गूगल शीट्स में डेटा आया कि नहीं। यस, यहाँ पे एकदम परफेक्टली डेटा आ गया है। इतनी तारीख को इतने बजे फॉर्म फिल किया गया है। टास्क का नेम जैसा कि मैंने ऐड किया था, description, start date, due date एकदम सेम टू सेम है। मीन्स कनेक्शन एकदम परफेक्टली वर्क कर रहा है Google Forms और गूगल शीट्स के बीच में। अब मैं क्या करूंगा, मैं इस गूगल शीट्स को इंटीग्रेट कर दूंगा Pabbly Connect से, जिससे कि जैसे ही इसमें कोई डेटा ऐड होगा तुरंत वो डेटा Pabbly Connect कैप्चर कर लेगा। तो चलिए इंटीग्रेट करने के लिए हमें क्लिक करना होगा एक्सटेंशंस पे, then उसके बाद एड ऑन्स पे, then get add ons पे। गेट एड ऑन्स पे क्लिक करने के बाद ओपन हो जाएगा गूगल वर्क स्पेस मार्केट प्लेस। यहाँ पे आपको सर्च करना है Pabbly Connect वेबहुक्स को, सर्च करके अपने पीसी में इंस्टॉल कर लेना है। जैसा कि आप देख रहे हैं ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है, है ना, आपके पीसी में नहीं होंगे सो कर लेना। इंस्टॉल करने के बाद अपने गूगल शीट्स को रिफ्रेश करना मत भूलना।
रिफ्रेश करने के बाद जब आप दोबारा एक्सटेंशंस पे क्लिक करोगे तो आप देख पाओगे कि एक नया ऑप्शन आने लगा है Pabbly Connect वेबहुक्स का। ये रहा, आपको उस पर जाना है और क्लिक करना है इनिशियल सेटअप पे। इनिशियल सेटअप पे क्लिक करने के बाद ये आपसे मांगेगा वेबहुक यूआरएल और ट्रिगर कॉलम। सो वेबहुक यूआरएल जो Pabbly Connect ने आपको दिया है, आपको सिंपली उसे कॉपी करना है और आना है वापस गूगल शीट्स पे और वेबहुक यूआरएल वाली फील्ड में उसको पेस्ट कर देना है। Then trigger column क्या होता है वो मैं बता देता हूँ आपको। स्प्रेडशीट के अंदर जो लास्ट डेटा एंट्री कॉलम होता है उसको हम कहते हैं ट्रिगर कॉलम। सो मेरी ये स्प्रेडशीट है, इसका जो लास्ट डेटा एंट्री कॉलम है, जिस कॉलम में मैंने सबसे लास्ट डेटा एंटर किया है वो है ई कॉलम। ओके, उसके बाद कोई डेटा नहीं है, ब्लैंक है बाकी सब कॉलम। ओके, तो मेरा जो ट्रिगर कॉलम हुआ वो हुआ ई। ओके, यहाँ पे मैं लिख दूंगा कैपिटल ई, मेरा ई है, आपका एक्स वाई जेड कुछ भी हो सकता है। ठीक है, क्लिक करूंगा सेंड टेस्ट पे तो इस गूगल शीट्स का डेटा Pabbly Connect के पास यहाँ पे कैप्चर हो जाएगा। चलिए क्लिक किया सेंड टेस्ट पे, चल के चेक करते हैं Pabbly Connect ने डेटा रिसीव किया कि नहीं। यस, यहाँ पे रिस्पॉन्स रिसीव्ड हो गया है वेबहुक यूआरएल के थ्रू और एकदम परफेक्टली वही सब डेटा है जो मेरी गूगल शीट्स में मौजूद था। तो इसका मतलब ये है कि वेबहुक यूआरएल जो है वो एकदम परफेक्टली वर्क कर रहा है। अब अभी हमें आना है वापस हमारे गूगल शीट्स पे और सबमिट पे क्लिक करके इस विंडो को क्लोज कर देना है। ओके, सबमिट पे क्लिक कर दिया, इस विंडो को क्लोज कर दिया। अभी आपने देखा होगा जब मैंने सेंड टेस्ट पे क्लिक किया उसके बाद जाके डेटा सेंड हुआ Pabbly Connect को, है ना। तो मैं चाहता हूँ कि मेरे इन्वॉल्वमेंट की कोई ज़रूरत ना रहे, तुरंत यहाँ पे जैसे ही कोई फॉर्म सबमिट करे यहाँ पे न्यू रो ऐड हो और तुरंत डेटा सेंड हो जाए Pabbly Connect को बिना मेरी इन्वॉल्वमेंट के। तो ऐसा ऑटोमेटिकली हो सकता है। ऐसा करवाने के लिए एक्सटेंशंस पे जाना होगा, Pabbly Connect webhooks पे जाना होगा, then यहाँ पे एक ऑप्शन है सेंड ऑन इवेंट का, इस पे क्लिक कर देना होगा। अब आपको सेंड टेस्ट पे क्लिक करके डेटा सेंड करने की कोई ज़रूरत नहीं है। जैसे ही न्यूरो ऐड होगी तुरंत डेटा सेंड हो जाएगा Pabbly Connect को, क्योंकि यहाँ पे हमने ये इवेंट ऑन कर दिया, जैसे कि आप देख रहे हैं इस पे राइट का साइन आ गया है। तो अभी हम एक प्रॉपर कनेक्शन बना चुके हैं Google Forms और Pabbly Connect के बीच में। जब भी हमारे Google Forms के इस फॉर्म को, जिसका नाम है न्यू टास्क, कोई भी पर्सन फिल करेगा तो इस तरह से Pabbly Connect उसकी सारी डिटेल्स अपने पास कैप्चर कर लेगा। ठीक है, अब मैं चाहता हूं कि जो डिटेल्स कैप्चर की हैं Pabbly Connect ने, इन इन डिटेल्स की हेल्प से एक टास्क क्रिएट हो जाए मेरे निफ्टी के अकाउंट में। तो ऐसा करवाने के लिए हमें नीचे आना होगा, अपनी सेकंड एंड लास्ट एप्लीकेशन में चूज़ कर लेना होगा निफ्टी को। तो सर्च किया, चूज़ कर लिया निफ्टी पीएम को, है ना, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट। ठीक है, then action event में हम चूज़ करेंगे क्रिएट टास्क को। ओके, then connect पे क्लिक करेंगे कनेक्शन के लिए, उसके बाद ऐड न्यू कनेक्शन पे, then connect with Nifty PM पे। Then ये एक्सेस मांगेगा तो हम एक्सेस दे देंगे। Don't worry, Pabbly Connect is hundred percent safe. Allow पे क्लिक करके एक्सेस दे दिया है। ओके, सो ऑथराइजेशन सक्सेसफुल हो गया है और जैसा कि आप अभी देख पाएंगे कनेक्टेड है मेरा निफ्टी पीएम Pabbly Connect से।
कनेक्ट होने के बाद सबसे फर्स्ट फील्ड आई है टास्क नेम की। ये मुझसे बोल रहा है कि सर जो आपको टास्क क्रिएट करवाना है उसको आप क्या नाम देना चाहेंगे, तो नाम, डिस्क्रिप्शन वगैरह वगैरह सारी डिटेल्स पहले ही ऊपर हमें मिल चुकी हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं ये रहा टास्क का नाम, ये रहा description, due date, start date सब है हमारे पास। तो इन डिटेल्स को इन ब्लैंक फील्ड्स में ऐड कर देंगे। ऐड करने के लिए हम एक टेक्निक का यूज़ करेंगे जिसको हम कहते हैं मैपिंग। मैपिंग में हम हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन का डेटा एक्शन एप्लीकेशन में बहुत ही ईजीली ऐड कर सकते हैं। कैसे? आपको जस्ट क्लिक करना होता है ब्लैंक फील्ड पे, नीचे ऑप्शन आता है आपकी प्रीवियस स्टेप का जो कि है Google Forms. क्लिक कीजिए उस पर सारा डेटा ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको टास्क का नाम फाइंड करना है तो ये रहा टास्क नेम, क्लिक करके इसको यहाँ पे ऐड कर दीजिए। जो प्रोसेस मैंने अभी करी इसी को मैपिंग कहते हैं। जितनी ईजी और सिंपल है उतनी ही इंपॉर्टेंट है। क्यों है? क्योंकि नेक्स्ट टाइम जब भी आ, मैं या कोई और पर्सन वो फॉर्म फिल करेगा तो ऑब्वियस सी बात है वहाँ पे टास्क का नाम कुछ और होगा, डमी टास्क नहीं होगा। हर बार टास्क का नाम डिफरेंट होगा, सेम नहीं होगा। तो जो भी टास्क का नाम वहाँ पे हम फिल करेंगे ऑटोमेटिकली वो यहाँ पे आके ऐड हो जाएगा, चेंज हो जाएगा खुद ब खुद, क्योंकि ये अभी हमने यहाँ पे मैप किया है, है ना। तो that's why mapping is important. तो जहाँ जहाँ मैं डेटा मैप कर रहा हूँ वहाँ वहाँ आपको भी करना कंपलसरी है। मैप करने से डेटा ऑटोमेटिकली चेंज होके फिल हो जाता है, ठीक है। डिस्क्रिप्शन इसी तरह से मैप कर देते हैं। Google Forms पे जाऊँगा, ये मिल गया टास्क डिस्क्रिप्शन, क्लिक करके मैप कर दिया। प्रोजेक्ट आईडी यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हैं, है ना। टास्क ग्रुप आईडी यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हैं। तो प्रोजेक्ट आईडी मैं चाहता हूँ इंटीग्रेशन नाम की, जैसे कि आप देख रहे हैं दो प्रोजेक्ट आईडी हैं, एक है इंटीग्रेशन नाम की प्रोजेक्ट आईडी और एक है पीबी प्रो नाम की प्रोजेक्ट आईडी। ओके, तो आपको जो भी प्रोजेक्ट आपके अकाउंट में जो भी प्रोजेक्ट आईडी होंगी आप उनमें से जो सिलेक्ट करना चाहें कर सकते हैं, ठीक है। देन आ जाता हूँ माइलस्टोन आईडी पे, तो यहाँ से आप अपनी माइलस्टोन आईडी सेलेक्ट कर सकते हैं। मेरे पास अभी है नहीं तो नथिंग सेलेक्टेड बता रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे हमें जो कि रिक्वायर्ड है स्टार्ट डेट और ड्यू डेट यहाँ पे देना होगी, तो ये दोनों भी हमारे पास है। मैप कर देंगे। स्टार्ट डेट Google Forms से मिल जाएगी, ये रही स्टार्ट डेट, क्लिक करके मैप कर दी, सिंपल। लेकिन जैसा कि आप देख रहे हैं नीचे साफ साफ लिखा हुआ है enter start date here. Example किस फॉर्मेट में इन्हें डेट चाहिए, यहाँ पे इन्होंने हमें ये साफ साफ बता दिया है। तो ये जो फॉर्मेट है ये है वाई वाई, है ना, और डी डी एम एम, है ना, आई थिंक, ओके, नहीं नहीं ये है Y Y M M D D format, okay, है ना, टी उसके बाद टाइम वाला, है ना, और वगैरह वगैरह। तो इस फॉर्मेट में हमें यहाँ पे डेट ऐड करना होगी, कोई प्रॉब्लम नहीं है, है ना। तो ये वाली डेट हम अगर ऐड करेंगे तो ये नहीं चलेगी, इसलिए इसको बैक स्पेस से हटा देते हैं। अब हमें डेट इस फॉर्मेट में चाहिए, तो इस फॉर्मेट में डेट करने के लिए हम Pabbly Connect के great feature date time formatter का यूज़ करेंगे। क्या करेंगे, ऊपर आएंगे वापस और यहाँ पे हम इन दोनों एप्लीकेशंस के बीच में प्लस बटन का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर देंगे, है ना। प्लस बटन पे क्लिक करके एक्शन स्टेप ऐड करेंगे और यहाँ पे हम सर्च करेंगे डेट टाइम फॉर्मेटर को। ये रहा date time formatter. Then action event में हम चूज़ करेंगे फॉर्मेट डेट ओनली, ओके, है ना, फॉर्मेट डेट ओनली को हम चूज़ कर लेंगे यहाँ से।
देन क्लिक करेंगे कनेक्ट पे। उसके बाद जो जिस डेट का हमें फॉर्मेट चेंज करना है उसको यहाँ पे हम मैप कर देंगे। Google Forms पे जाऊँगा, ये रहा स्टार्ट डेट, ओके, ये मैप कर दिया, सिंपल। Then from format, किस फॉर्मेट में डेट ये है M M D D Y Y format में, तो फ्रॉम फॉर्मेट में हम चूज़ कर लेंगे M M D D Y Y वाला फॉर्मेट, एम एम, है ना। तो यहाँ पे मैंने सर्च किया एम एम, तो जैसा कि आप देख रहे हैं कई सारे फॉर्मेट्स हैं, है ना। तो यहाँ पे हमें स्लैश वाला फॉर्मेट जो है चूज़ करना है, ये रहा M M D D Y Y, slash है जिसके बीच में क्लिक करके चूज़ कर लिया, सिंपल। देन टू फॉर्मेट, किस फॉर्मेट में हमें डेट और टाइम जो है वो चाहिए, सेम पहले से ही सिलेक्टेड है, जैसा कि आप देख रहे हैं Y Y M M D D T के बाद बाकी का पार्ट, ओके। तो इसी फॉर्मेट में मुझे चाहिए, अगर और दूसरा फॉर्मेट होता तो मैं यहाँ से दूसरा फॉर्मेट सेलेक्ट कर लेता, है ना। एक बार चेक कर लेते हैं हम, यस बिल्कुल यही सेम टू सेम फॉर्मेट है, Y Y M M D D T, उसके बाद टाइम वगैरह, ठीक है, और आखिरी में जेड, ओके, है ना। तो यहाँ पे मैं आता हूँ और क्लिक करता हूँ save and send test request पे, तो मुझे इस फॉर्मेट के अंदर डेट और टाइम मिल जाएगा। जैसा कि आप देख रहे हैं ये मिल गया मुझे इस फॉर्मेट में डेट और टाइम। तो यहाँ पे स्टार्ट डेट और टाइम हमने निकाल लिया है। अब इसी तरह से हम एंड डेट और टाइम भी निकाल लेंगे, ओके। तो क्या करेंगे, यही वाली जो स्टेप है इसको ही हम कॉपी कर लेंगे, यहाँ थ्री डॉट्स पे क्लिक करेंगे और जो है चूज़ करेंगे कॉपी स्टेप को। तो क्लिक किया कॉपी स्टेप को, तो सक्सेसफुली कॉपी हो गई है स्टेप। अब हम क्या करेंगे, फिर से थ्री डॉट्स पे क्लिक करके पेस्ट स्टेप पे क्लिक कर देंगे। तो जैसे हम पेस्ट स्टेप पे क्लिक करेंगे तो नीचे हमें एक और स्टेप मिल जाएगी सेम टू सेम, ओके। अब हमें क्या करना है, अब हमें सिंपल सा थोड़ा सा चेंज करना है। क्या करना है, यहाँ से जो स्टार्ट डेट है उसको बैक स्पेस से हटा देना है। देन Google Forms के द्वारा हमें जो एंड डेट है वो इसके अंदर मैप कर देना है। ये रही हमारी ड्यू डेट, ओके। क्लिक करके हमने इसको मैप कर दिया। देन क्लिक कर देना है आपको save and send test request पे। तो यहाँ पे आपको जो आपकी एंड डेट है वो भी सेम टू सेम फॉर्मेट में मिल जाएगी, जैसा कि आप देख रहे हैं मिल गई है। तो हमें एंड डेट भी, जो हमारी ड्यू डेट है वो भी मिल गई और स्टार्ट डेट है वो भी मिल गई। किस फॉर्मेट में, जो फॉर्मेट रिक्वायर्ड था यहाँ पे ऐड करने के लिए। अब हम यहाँ पे सक्सेसफुली डेटा मैप कर सकते हैं, बट मैप करने से पहले हम एक बार रिफ्रेश कर लेंगे, है ना। रिफ्रेश करने के लिए हमें कनेक्टेड पे क्लिक करना होगा, देन उसके बाद सिंपली सेव पे क्लिक कर देना होगा। तो ये जो है रिफ्रेश हो जाएगा। रिफ्रेश हो गया है। अब नीचे आना है हमें, उसके बाद हमें स्टार्ट डेट के अंदर स्टार्ट डेट मैप कर देनी है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं नीचे तीन तीन ऑप्शन आने लगे हैं। तो हमें पता है फर्स्ट वाले ऑप्शन से, फर्स्ट वाला हमारा जो डेट टाइम फॉर्मेटर है उससे हमें मिल जाएगी स्टार्ट डेट। तो क्लिक किया, ये मिल गई स्टार्ट डेट, जैसे कि आप देख रहे हैं twenty second of February. Click करके मैप कर दी, सिंपल। इसी तरह से ड्यू डेट वो मिल जाएगी हमें हमारे लास्ट वाले डेट टाइम फॉर्मेटर से, ये मिल गई ट्वेंटी एट्थ ऑफ फेब्रवरी की हमारी ड्यू डेट, ठीक है। देन उसके बाद बैनर, असाइनीज, इन सबको मैं स्किप करते हुए सिंपली क्लिक करूंगा save and send test request पे। तो एक टास्क क्रिएट हो जाएगा मेरे निफ्टी के अकाउंट में सक्सेसफुली। ऑल टास्क पे क्लिक करता हूँ, जैसे कि आप देख रहे हैं अभी यहाँ पे कोई भी टास्क नहीं है। तो ये क्लिक किया मैंने save and send test request पे।
सक्सेसफुली यहाँ पे रिस्पॉन्स रिसीव्ड हो गया है और एकदम पॉजिटिव रिस्पॉन्स है, सक्सेसफुली क्रिएटेड दिखा रहा है। चल के चेक करते हैं हमारे निफ्टी के अकाउंट में कोई टास्क क्रिएट हुआ कि नहीं। तो अभी तक तो मुझे नहीं दिख रहा है, एक बार रिफ्रेश कर लेता हूँ टास्क की लिस्ट को। तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं रिफ्रेश हो गया और रिफ्रेश हो जाने के बाद हमारे सामने एकदम सामने हमारे डमी टास्क के नाम से एक टास्क क्रिएट हो गया है, जिसको हम ओपन करके देख लेते हैं, है ना, जिसका डिस्क्रिप्शन जैसा कि आप देख रहे हैं जो मैंने दिया था डमी डिस्क्रिप्शन, और यहाँ पे ड्यू डेट आप देख पा रहे हैं 28 फरवरी 2023। एकदम परफेक्टली यहाँ पे टास्क क्रिएट हो गया और उस टास्क की प्रेजेंस बता रही है कि हमारा जो ऑटोमेशन है वो सेट हो गया है। Pabbly Connect पे वापस आना है और जस्ट हमें क्लिक कर देना है सेव पे, और अब हमें कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। ये पूरी प्रोसेस अब ऑटोमेटिकली होने वाली है। क्या होगा ऑटोमेटिकली मैं आपको बता देता हूँ। अब जब भी आपके इस फॉर्म को या फिर आप खुद कोई भी फॉर्म फिल करेगा, जो ये फॉर्म है, जब भी आप अपने इस फॉर्म को फिल करोगे और उसमें task name, task description, start date और ड्यू डेट ऐड करोगे तो ऑटोमेटिकली एक टास्क क्रिएट हो जाएगा आपके निफ्टी के अकाउंट में, जैसे कि ये डमी टास्क क्रिएट हुआ है। और ये बिल्कुल इंस्टेंटली होगा, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा, तुरंत होगा। यहाँ पे आपने फॉर्म फिल किया और तुरंत टास्क क्रिएट हो जाएगा निफ्टी पीएम के अंदर। तो ऐसा ऑटोमेशन हमने सेट कर दिया है और जब तक ये वर्कफ्लो ऑन है ये प्रोसेस ऑटोमेटिकली होती रहेगी। तो ना सिर्फ इन एप्लीकेशंस को, Pabbly Connect की हेल्प से आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को इंटीग्रेट कर सकते हो, ऑटोमेट कर सकते हो बिना किसी परेशानी के। जाते जाते एक बात फिर से बता देता हूँ, इस video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी मेरा बनाया ये सेम वर्कफ्लो यूज़ कर पाओगे अपने अकाउंट में, वो भी एकदम फ्री में।
अगर आपको इस video से रिलेटेड कोई भी डाउट आता है या फिर आपके कुछ क्वेश्चंस होते हैं या फिर आप मुझसे या मेरी टीम से बात करना चाहते हैं तो यहाँ दी गई लिंक पे, जैसा कि आप देख रहे हैं Pabbly forum का यहाँ पे लिंक दिया हुआ है, यहाँ पे आप अपने क्वेश्चंस, क्वेरीज जो भी आपको पूछना है वो आप पूछ सकते हैं। सेकंड थिंग, अगर आपको Pabbly Connect की प्राइस जाननी है तो इस लिंक पे जाके चेक कीजिए। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट, अगर ये video पसंद आया तो इस video को लाइक करना मत भूलेगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। Thank you.